लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1india live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। इस वक्त हमारे साथ केंद्रीय राज्य मंत्री पंचायती राज श्री कपिल पाटिल साहब हैं। हाल ही में मोदी सरकार ने आपको एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है और OBC से, OBC समाज से पहले मंत्री बने हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला क्या कहना चाहेंगे सर, क्योंकि महाराष्ट्र से बड़ा प्रतिनिधित्व आपको मिला है, किस तरह की प्राथमिकताएं आपकी होंगी OBC समाज को लेकर?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चौहत्तर सालों में पहली बार थाने जिले को किसी भी पार्टी ने मंत्री पद जो नहीं दिया था वो मोदी जी ने दिया। इसलिए 16 तारीख से लेके 20 तारीख तक जन आशीर्वाद यात्रा हम लोगों ने निकाली और ये जन आशीर्वाद यात्रा में लोगों ने इतना प्रतिसाद दिया, वो मोदी जी के प्रति धन्यवाद व्यक्त करने के लिए लोग रास्ते पे आके बहुत बड़े पैमाने पे मोदी जी को बधाई और धन्यवाद दे रहे थे। मुझे जो जिम्मेदारी है, मेरा जो मंत्रालय है ये गांव के विकास से जुड़ा हुआ है और सही मायने में महात्मा गांधी जी के सपनों का गांव खड़ा करने की सोच मोदी जी रखते हैं। हमेशा अपने स्पीच में बोलते हैं मोदी जी कि महात्मा गांधी जी को जिस तरह से गांव का डेवलपमेंट चाहिए था उस तरह से गांव का डेवलपमेंट होना चाहिए। इसलिए उन्होंने लाल किले से भाषण करते समय 100 लाख करोड़ रुपए का पैकेज एक, एक योजना लेके आ रहे हैं। जल्दी योजना वो बनेगी और आएगी, उसमें मूलभूत सुविधाएं और दलन वलन की सुविधाएं पे ऊपर जोर दिया है। तो गांव को सक्षम करने के लिए सही मायने में एक डेवलपमेंट अलग चीज़ होती है, रोड रास्ते हेल्थ की सुविधा ये तो होनी चाहिए, लेकिन गांव अगर इकोनॉमिकली डेवलप होता है तो गांव के लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। गांव का विकास गांव में होगा, गांव को रोजगार गांव में मिलेगा, ये सोच मोदी जी की है। और मेरे मंत्रालय के माध्यम से आने वाले दिनों में यही प्राथमिकता रहेगी कि हर एक गांव को इकोनॉमिकली कैसे हम सक्षम करें।
आपने जन आशीर्वाद यात्रा में आपने बहुत सारा दौरा किया, पनवेल और रायगढ़ के वो तमाम रूरल इलाकों से भी आपने, आपने ऑब्जर्वेशन किया है। जो बड़ी समस्याएं हैं आज तक इतने सालों बाद भी वो दूर नहीं हो पाई हैं, किस तरह से आप उन्हें दूर करने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह से स्मार्ट सिटी परियोजना चल रही है उसी तरह स्मार्ट गांव परियोजना जो है साकार हो सके?
स्मार्ट सिटी परियोजना ये केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की, दोनों की भागीदारी में बनाई हुई योजना है। किसमें 60-40 है, किसमें 75-25 है, किसमें 90-10, इस तरह से फंड का रेशो है। फिर इसी धरती पर रूरल डेवलपमेंट के माध्यम से एक रूर्बन करके एक योजना आई है, इसमें 10 गांवों का क्लस्टर करके 10 गांवों के विकास के लिए 30 करोड़ रुपए का निधि देना का प्रावधान है। और आज देश में ऐसे 300 क्लस्टर चल रहे हैं रूर्बन के माध्यम से डेवलपमेंट। इसमें जो सारी सुविधाएं हैं वो, वो सुविधाएं ये, अ, क्लस्टर में डेवलप करके उन गांवों का विकास स्मार्ट सिटी के धरती पर करने का प्रावधान है। और निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में ये तो प्रायोगिक तत्व पर 300 किया है, आगे चल के इसके सक्सेस का मुआवजा, मुआयना करके आगे इसको और बढ़ाया जा सकता है। निश्चित तौर पर जो सोच ही मोदी जी की है, मैंने जैसे पहले कहा, गांव को सक्षम करेंगे तो गांव का आदमी गांव में रुकेगा, तो उसमें स्मार्ट सिटी भी आया, डेवलपमेंट भी आया और इकोनॉमिकली डेवलपमेंट भी आ गया।
आपको OBC समाज से प्रतिनिधित्व दिया गया है और आप जैसा देखें कि राज्य में OBC का राजकीय आरक्षण खत्म हो गया है। आपने अपने भाषणों में भी बार-बार इसका जिक्र किया कि कहीं ना कहीं राज्य सरकार इसके लिए जिम्मेदार है। अब आपकी क्या प्राथमिकता होगी, किस तरह से OBC समाज को राजकीय आरक्षण दिया जा सकता
यह अभी हम लोगों ने देखो 102वीं घटना दुरुस्ती जो हुई थी, जिससे राज्य का अधिकार खत्म हो गया था, क्योंकि OBC कमीशन को संवैधानिक दर्जा देने का काम 102 की घटना दुरुस्ती के माध्यम से हुआ था। तो मोदी जी ने फिर से अभी ये पार्लियामेंट के सेशन में 127वीं घटना दुरुस्ती करके जो राज्य के अधिकार केंद्र सरकार के पास आए थे वो फिर से राज्यों के दिए। अभी और OBC आरक्षण का मुद्दा है तो राज्य को अधिकार दिया है, वो अपनी सूची बनाए। मेरे जानकारी में है, शायद मैं गलत हूँ सही है मुझे पता नहीं, लेकिन मैंने पढ़ा था कि राज्य ने अपना एक कमीशन इसके बारे में तैयार किया है और कमीशन के माध्यम से वो उसकी जनगणना करेंगे और उसकी सूची बनाएंगे। अभी राज्य के पास अधिकार है, वो सूची बनाने के बाद किसको आरक्षण में डालना है। तो OBC का जो, अ, पॉलिटिकली आरक्षण है वो इसमें ख़त्म हो गया है। जब तक सूची बनाएंगे नहीं OBC की और कोर्ट के देंगे नहीं, कोर्ट ने तो इनको टाइम दिया था, तो ये केंद्र सरकार के पास एम्पिरिकल डाटा मांग रहे थे। अभी केंद्र सरकार ने उनको अधिकार दिया, अपना सूची बना के वो कोर्ट को सौंपेंगे तो कोर्ट उसने जो आरक्षण खत्म किया वो निश्चित तौर पर मिलेगा।
है? आपने कहा कि जो जन आशीर्वाद यात्रा है इसका मकसद ये है कि जनता का जन, जनता से आशीर्वाद मिले, जनता का जनाधार बढ़े और उसके बाद राज्य में सत्ता परिवर्तन हो। आपने किस तरह की तैयारी है?
जन आशीर्वाद यात्रा के माध्यम से मुझे जो देश में काम करने का मौका मोदी जी ने दिया, एक पहला मुद्दा ऐसा है कि मोदी जी के प्रति आभार व्यक्त करना एक उसका उद्देश्य था। और जनता इतने बड़े पैमाने पे जो रोड पे आके मेरा स्वागत कर रही थी, मुझे जो आशीर्वाद दे रही थी, वो मोदी जी के प्रति कृतज्ञता थी।
और मुझे जो जिम्मेदारी दी है मेरे मंत्रालय की, वो बहुत बड़ा काम है। ये मंत्रालय की जिम्मेदारी सही तरह से निभाने के लिए मुझे भी लोगों का आशीर्वाद चाहिए, तो मुझे आशीर्वाद मिला। वो आशीर्वाद से प्रेरणा लेके मेरे मंत्रालय के माध्यम से गांवों का विकास करने का मुझे अवसर मिलेगा।
सर, मैं, मेरा सवाल ये था कि आपने कहा था कि राज्य में सत्ता परिवर्तन की एक तैयारी है और देवेंद्र फडणवीस को दोबारा मुख्यमंत्री बनाना है क्योंकि महाराष्ट्र को विकास के पथ पर ले जाना।
देखो, ऐसा है, आपने देखा होगा तो जितने भी उद्घाटन अभी हो रहे हैं वो सारे देवेंद्र जी के कार्यकाल में शुरू हुए काम है। ये दो सालों के कार्यकाल में आपने कहीं भूमि पूजन किस चीज़ का होते हुए देखा है क्या? नहीं देखा है। इसका मतलब कोई काम इन लोगों ने अभी मंजूर नहीं किया है। तो मैं मेरे शहर का एक एग्जाम्पल आपको दूंगा। भिवंडी शहर में ज़्यादा करके कांग्रेस को ही लोग वोट देते हैं और महाराष्ट्र में ज़्यादा करके कांग्रेस का ही मुख्यमंत्री काम किया। अभी ये तीसरी बार कोई दूसरी पार्टी का मुख्यमंत्री बन रहा है। दो बार शिवसेना का बना, एक बार बीजेपी का बना, एक बार पुलोद से शरद पवार साहब बने थे। ये चार बातें छोड़ेंगे तो सारा कार्यकाल कांग्रेस वालों के मुख्यमंत्री पद का ही था। कि भिवंडी में इतने बड़े पैमाने पे उनको वोट देने के बावजूद भी वहाँ पे कभी विकास के लिए कुछ भी फंड नहीं दिया। ये पहली बार जब देवेंद्र फडणवीस जी मुख्यमंत्री बने, हालांकि मेयर कांग्रेस का था, फिर भी उन्होंने साढ़े चौदह सौ करोड़ रुपए भिवंडी के विकास के लिए दिया। और मेरे लोकसभा क्षेत्र में लगभग तेरह हजार करोड़ का उन्होंने निधि दिया। गडकरी साहब ने साढ़े बारह हजार करोड़ का दिया। ऐसा दोनों ने मिला के लगभग साढ़े छब्बीस हजार करोड़ का फंड मेरे लोकसभा क्षेत्र में दिया है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि विकास एक जगह पे आके रुक गया है। जो पहले के गवर्नमेंट ने काम सैंक्शन किए थे उनको सभी कामों को स्टे लगा के बैठे हैं। ये जो राजनीति कर रहे हैं ये जनता का विकास रोकने का काम वो कर रहे हैं। ये जो काम सैंक्शन हुआ था ये भले देवेंद्र जी ने किया था, लेकिन वो लोगों के लिए किया था। जो रोड का काम होगा, ब्रिज का काम रहेगा और कोई डेवलपमेंट रहेगी, वो खाली भारतीय जनता पार्टी के लोग थोड़ी यूज़ करने वाले हैं। उसके ऊपर सभी पार्टी के लोग चाहिए चलेंगे। सोच ऐसी रखनी चाहिए, कोई आदमी जब पद पे बैठता है तो वो उसने ये बात सोचनी चाहिए कि मैं पूरे महाराष्ट्र का प्रमुख हूँ, मैं किसी पार्टी का नहीं है। एक बार पद पे बैठा, अभी जैसे मैं केंद्र का मंत्री हूँ, मैं पहले बीजेपी का हूँ, लेकिन मैं जब काम करूँगा तो मुझे देश के बारे में सोचना है। जैसे हमारे प्रधानमंत्री बोलते हैं मेरे सवा सौ करोड़ देशवासी हो, किसी को नहीं छोड़ते बीच में, सारे उनके देशवासी है, वो सबके लिए काम करते।
इसी तरह से ये सोच रखेंगे तो काम होगा, ये नहीं हो रहा है। इसलिए मैंने कहा कि जन आशीर्वाद के माध्यम से इस तरह से खुद को तैयार करो कि आने वाले दिनों में अगर चुनाव होता है तो कितनी भी पार्टियां साथ में आई तो भी भारतीय जनता पार्टी के अपने ताकत के ऊपर हम देवेंद्र जी को फिर से मुख्यमंत्री बनाए।
नवी मुंबई महानगर पालिका के चुनाव आ रहे हैं और जैसा कि जिलाध्यक्ष रामचंद्र घरत साहब इनके नेतृत्व में बीजेपी ने यहाँ पर नवी मुंबई में अपनी ताकत बहुत मजबूत कर ली है। इस वक्त बूथ की मीटिंग चल रही है। जिस तरह से महाआघाड़ी का दावा है कि यहाँ पर भगवा लहराएगा, आपका क्या दावा हो सकता है, किस तरह से ऑब्जर्वेशन आपका है सर?
देखो, अपने अपने हिसाब से लोग दावे करते रहते हैं। यहाँ पे रामचंद्र घरत जी अध्यक्ष है, गणेश नाइक साहब हमारे नेता है, मंदा म्हात्रे जी है, संजीव नाइक है, संदीप नाइक है, ये सारे लोग एक साथ में आके काम करने वाले हैं। और ये सब एक साथ में आएंगे तो महाविकास आघाड़ी कुछ भी चाहेगी तो भी कुछ होने वाला नहीं है। यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का ही मेयर बनेगा। हमारे राज्य के मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र जी, इनके नेतृत्व में और चंद्रकांत दादा जी के नेतृत्व में यहाँ पे चुनाव होने वाला है। मुझे जो जिम्मेदारी दी जाएगी वो जिम्मेदारी मैं पूरे ईमानदारी से आके यहाँ पे निभाऊंगा। हम सब लोग साथ में आके काम करेंगे तो मुझे कोई मेरे मन में शंका नहीं है कि यहाँ पे सत्ता परिवर्तन होगा। हंड्रेड परसेंट यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का मेयर बनेगा।
आखिरी दो सवाल सर, नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए बड़ी पहल की आपने, प्रकल्पग्रस्तों का 16 अगस्त को आंदोलन होने वाला था लेकिन आपने पहल की, केंद्रीय विमानन मंत्री ने आश्वासन दिया। किस तरह से ये मांग पूरी होगी कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दिबा पाटिल साहब का नाम दिया जा सके?
2015 में दिबा पाटिल जी का नाम NaviMumbaiAirport पे देने के लिए मैंने ही पहल की थी। मैंने लोकसभा में मुद्दा उठाया था, जीरो काले में उठा था, 377 में भी उठाया था और प्रधानमंत्री जी को मैंने लेटर लिखा था। तो ये जनभावना है, भूमिपुत्रों की जनभावना है। सरकार को, महाविकास आघाड़ी सरकार को ये बात समझनी चाहिए। शरद पवार साहब अच्छी तरह से जानते हैं दिबा पाटिल कौन थे, उन्होंने सत्याग्रह करके, आंदोलन करके किस तरह से किसानों को यहाँ पे उनके ऊपर जो अन्याय हो रहा था वो अन्याय दूर करके उनको न्याय दिया है। तो उनका पहला हक बनता है, ये सब लोग जानते हैं। लेकिन इनको सबको सरकार को साथ में लेके चलना है, सरकार को इनको टिकाना है, इसलिए कोई कुछ बोल नहीं रहा है। इसलिए मैंने जब से मंत्री बना तब से, उसके पहले भी राज्य सरकार को मैं सभी भूमिपुत्र के माध्यम से विनती करता हूँ कि आपने जो सिडको के माध्यम से प्रस्ताव पारित किया है उसका पुनर्विचार करें और दिबा पाटिल जी का नाम एयरपोर्ट पे देने के लिए वो प्रस्ताव फिर से पारित करें, क्योंकि इनकी जनभावना का आदर नहीं करेंगे तो वो जो भी सरकार रहेगी, जो भी पार्टी रहेगी, उसको उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी।
अ, ऐसा कहा जा रहा है कि अदानी के कारण जो है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को डेवलपमेंट का पूरा काम अदानी के हाथ में गया, इसलिए शायद प्रकल्पग्रस्तों को जानबूझ के बैकफुट पर लाया गया है और सरकार उसके आगे झुक गई है। क्या कहना चाहेंगे सर आप?
2015 में अदानी थे क्या? और अदानी क्यों आया? अदानी ने इंटरनेशनल जो कंपनी थी वो उसके शेयर टेक ओवर किए, गवर्नमेंट ने थोड़ी उनको दिया है। तो ये राजनीति करने वाले लोग कुछ भी बोलते हैं, अदानी मोदी जी के नज़दीक है, मोदी जी इसलिए अदानी आ गए, इसमें क्या सवाल है? हमारे सरकार का कुछ इसमें सवाल है ही नहीं। ये तो उनका दो कंपनियों का जो कुछ एमओयू हुआ है वो उनकी बात है, और हम बैकफुट पर क्यों जाएंगे? अदानी हो और कोई हो, हमारी जो भूमिका है, अदानी थोड़ी नाम देने वाले हैं। अदानी तो काम करने के लिए एक आया हुआ सिस्टम है, तो इसमें नाम देने के प्रक्रिया में दो सरकारों का काम है। तो हमारा मुद्दा हम लोग पकड़ के बैठे कि हमारा दिबा पाटिल जी का नाम उसको देना चाहिए।
जैसा कि आपने देखा कि केंद्रीय पंचायती राज मंत्री कपिल पाटिल साहब जवाब दे रहे थे। कैमरामैन रविचंद्र के साथ मैं सुधीर शर्मा, tv1india, नवी मुंबई।